तनाव दूर करने के दस तरीके पहला, रोज सुबह सूरियोदय से पहले उठने का प्यास करें और मॉर्निंग वॉक पर जाएं यदि नहीं जा पाएं तो जिम भी जॉइन कर सकते हैं उससे तन और मन स्वस्त एयों तरो ताजा रहेंगे दूसरा, सकारात्मक सोच रखने से और रोज योग करने से तनाव दूर होता है पीसरा, ओफिस की समस्या घर पर और घर की समस्या ओफिस में ना लेकर जाएं इससे आपका ओफिस का भी कार्य प्रभावित नहीं होगा और घर पर भी अच्छा महौल बना रहेगा चौथा, ओफिस से घर जाने के बाद बच्चों के साथ भी समय बिताएं उनके साथ खेलने से भी व्यक्ती तनाव मुठ होता है पाचवा, यदि आप विवाहित हैं तो भी और यदि आप आविवाहित हैं तो भी महीने में कम से कम दो बार परिवार के साथ घूमने चाएं वे परिवार के साथ बाहर खाना खाएं जिससे महौल अच्छा बना रहेगा च्छटा, अपने पसंद के गाने सुने और गुनगुनाने से भी महौल बदल जाता है और इंसान तनाव मुठ महसूस करता है साथवाँ, मेडिटेशन अर्थात ध्यान करें जिस्ते की एकागरता बढ़े ताकि शोरगुल के बीच भी कारे करना पड़े तो भी आपके कारे पर कोई फर्प ना पड़े आठवाँ, जब भी किसी से मिले तो चहरे पर मुस्कुराहत बराबर बनी रहनी चाहिए छोटी-छोटी बातों पर तनाव ना ले वे ऐसी बातों का उसी समय त्याक कर दे नवा, गल्तिया हर इंसान से होती है जो गल्ती हो गई है उस पर अफसोस ना करें और ना ही तनाव में आए क्योंकि जो हो चुका है उसे कम्प्यूटर की तरह वास्त्रिक जीवन में हम अंडों नहीं कर सकते उसकी सिर्फ भरपाई ही की जा सकती है जैसे कि यदि आपके पांसो रुपए गिर गए है और आपको पता है कि अब मिलना मुश्किल है तो उस बात को लेकर ना बैठे रहें बल्कि ये ध्यान रखें कि आगे से ऐसा ना हो दस्वा अपने लिए समय निकालें और अपने शौक पूरे करने का प्रयास करें हर हाल में खुश रहने की कोशिश करें आशा करती हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा इस वीडियो पर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद